Hello guys, welcome to our channel. दोस्तों, क्या आप CSS सीखना चाहते हैं बट थ्योरी पढ़ पढ़ के बोर हो चुके हैं? तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो स्टूडेंट्स और वर्किंग प्रोफेशनल्स दोनों के लिए ही बहुत यूजफुल होने वाली है। आज हम बताने वाले हैं आपको कुछ ऐसी वेबसाइट्स जहां आप गेम खेलते खेलते ही CSS सीख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहली वेबसाइट है css diner। यहाँ पे आपको दिए हुए पजल को CSS सिलेक्टर्स का यूज करते हुए सॉल्व करना है। यहाँ टोटल आपको 32 पजल्स मिलते हैं और साथ ही साथ आपको यहाँ सिलेक्टर्स के बारे में सीखने के लिए भी मिलता है। तो दोस्तों, दूसरी वेबसाइट का नाम है flexbox froggy। इस वेबसाइट के थ्रू आप flexbox को सीख सकते हैं। दिए गए 24 पजल्स में आपको फ्लेक्स प्रॉपर्टी का यूज करके फ्रॉग्स को उनकी सही जगह पे पहुंचाना है। दोस्तों, तीसरी वेबसाइट का नाम है ग्रिड गार्डन। इस वेबसाइट के थ्रू आप CSS grid को बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। यहाँ पे टोटल आपको 28 पजल्स मिलते हैं और इन 28 पजल्स को सॉल्व करते हुए आप CSS grid की अलग-अलग प्रॉपर्टीज के बारे में बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। गाइस, चौथी वेबसाइट है grid attack. ये एक आरपीजी गेम है जहां पे आपके कैरेक्टर को डीमंस को बीट करना है यूजिंग CSS grid. इस गेम में आपको 80 प्लस लेवल्स मिलते हैं और 3 गेम मोड्स मिलते हैं। तो अगर आप ग्रिड सीख रहे हैं तो आप इजी मोड के थ्रू इस गेम को खेल सकते हैं और अगर आपको पहले से आता है तो आप हार्ड मोड यूज कर सकते हैं। इस गेम को खेलने के बाद आप CSS grid में प्रो होने वाले हैं। तो गाइस, पांचवी वेबसाइट का नाम है flexbox adventure. ये भी एक आरपीजी गेम है जहां पे आपको इस गेम को बीट करना है यूजिंग flexbox और यहाँ पे आपको 24 लेवल्स मिलते हैं और 3 गेम मोड्स मिलते हैं, इजी, मीडियम और hard. Depending upon your existing knowledge of CSS flexbox आप कोई भी गेम मोड चूज करके इस गेम को कंप्लीट कर सकते हैं। तो गाइज, सिक्स वेबसाइट का नाम है css battle। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप दूसरे यूजर्स के साथ CSS में कंपीट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक टारगेट दिया जाता है जिसे आपको CSS के थ्रू रिक्रिएट करना होता है। तो आप यहाँ पे रियल टाइम में या तो बैटल कर सकते हैं या फिर एग्जिस्टिंग बैटल पे आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो गाइज, ये थी कुछ वेबसाइट्स जहां पे आप CSS को गेम खेल के बिल्कुल ही ईजी और फन वे में सीख सकते हैं। वीडियोस में मेंशन सारी वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अपकमिंग वीडियोस में हम फ्रंट एंड डेव के रिसोर्सेज और रोड मैप के ऊपर वीडियोस लेके आने वाले हैं। और अगर आप किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में उसे जरूर मेंशन करें। और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।